नमस्कार, मैं ज्ञानू चौधरी, आप देख रहे हैं India News24। आपको बताइए कि इस समय पूरे देश में लोकसभा चुनावों की धूम मची हुई है। चारों ही तरफ चुनावी माहौल है। अभी तक दो चरणों के चुनाव सफलतापूर्वक संपन्न हो गए हैं और तीसरे चरण की निर्वाचन आयोग के द्वारा पूर्ण तैयारियां कर ली भी गई हैं। और आज यानी कि 5 मई को जो तीसरे चरण में चुनाव होने हैं उसका प्रचार प्रसार भी आज शाम 5 बजे थम जाएगा। लेकिन उससे पहले जहां पर तीसरे चरण में चुनाव होने हैं, सभी राजनीतिक पार्टियां पूरी कोशिश कर रही हैं जनता तक अपनी बात पहुंचाने के लिए। इस समय हम मौजूद हैं यूपी की fatehpur sikri लोकसभा सीट की, लगातार हम कवरेज कर रहे हैं। जनता के मन में इस बार क्या चल रहा है, लगातार आपके पास हम जनता की राय पहुंचा रहे हैं, क्योंकि इस बार यूपी की fatehpur sikri सीट पर चुनावी जो माहौल है काफ़ी गरमाया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर रोमांचक मुकाबला होने वाला है। रोमांचक मुकाबला इसलिए हम कह रहे हैं कि यहाँ पर जो तीन राजनीतिक दल हैं, भाजपा, कांग्रेस और बसपा, उन तीनों ही प्रत्याशियों को यहाँ पर एक निर्दलीय उम्मीदवार ने बहुत ही भयंकर तरीके से टक्कर दे रखी है। इसका आप लाइव उदाहरण देख सकते हैं। जनता जनार्दन आज उनके जनसभा में आई हुई है, उनके समर्थन में तमाम लोग यहाँ पर उनकी जनसभा में वर्तमान विधायक fatehpur sikri भाजपा के चौधरी बाबूलाल को सुनने के लिए आए हैं। कुछ समर्थक हमारे साथ निर्दलीय प्रत्याशी रामेश्वर चौधरी के मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं कि वो आज जनसभा में किस लिए आए हैं, क्या सिर्फ जनसभा में आए हैं या वोट भी करेंगे। क्या लग रहा है इस बार fatehpur sikri का माहौल कैसा है?
fatehpur sikri का माहौल अलग ही रंग में रंग चुका है। ये महाराजा सूरजमल जी की कर्म भूमि रही है, वीर गोकुला जी के बलिदान की भूमि रही है और भगवान योगी श्री कृष्ण की कर्म भूमि भी रही है, जन्म भूमि भी रही है। और यहाँ से एक नया बदलाव देखने को जा रहा है कि इतनी बड़ी बड़ी पार्टियों के बीच में एक निर्दलीय प्रत्याशी ने पूरी fatehpur sikri में बड़ा हल्ला मचा रखा है और एक तरफा सर्व समाज का उनको मत मिलने जा रहा है और दिल्ली की तरफ उनकी गाड़ी चल चुकी है, जो सर्व समाज के सहयोग से दिल्ली की सबसे बड़ी संसद में लोकसभा में जाकर बैठने का कार्य करेगी।
2019 में आपने किसको वोट किया था?
निसंदेह बड़े भाई राजकुमार चार जी को पूरा समर्थन और बहुमत दिया था।
इस बार भी वो चुनाव मैदान में है, तो इस बार आप उनका समर्थन क्यों नहीं कर रहे हैं?
पिछले कार्यकाल में उनकी निष्क्रियता और जनता के प्रति बेरुखी बहुत ही निराशाजनक माहौल पैदा कर गई। fatehpur sikri लोकसभा में जनता ने उनको बदलने का पूर्ण रूप से मन बना लिया है और रामेश्वर भैया को लोकसभा में पहुंचाने का बड़े जोर से मन बना लिया है।
किन मुद्दों को लेकर इस बार आप डॉक्टर रामेश्वर चौधरी के पक्ष में मतदान करने की आपने मंशा जाहिर की है?
सबसे बड़ा जो fatehpur sikri लोकसभा पर जो मुद्दा बना हुआ है वो जो वर्तमान सांसद हैं उनकी निष्क्रियता है। उनका क्षेत्र में न जाना आना, किसी से कोई संवाद नहीं, डायरेक्ट कोई संवाद नहीं, अपने प्रतिनिधियों द्वारा फ़ोन को उठवाना, उसमें भी मतलब टाल मटोल करना, ये सबसे बड़ा यहाँ पर मुद्दा बना हुआ है। विकास के नाम पर जो केंद्र की जो प्रधानमंत्री आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी की जो योजना थी वही एक आध वो भी जल गंगा जल की कह रहे हैं, हमने तो कहीं देखा नहीं धरातल पर। तो लेकिन वो तो सारे देश के लिए हर घर नल योजना चली रही है, उसमें इनका अतिरिक्त कोई प्रयास नहीं है। तो इसलिए यहाँ की जनता ने पूरी तरह से रामेश्वर भैया की चारपाई को दिल्ली में बिछाने का काम करने का मन बना लिया है।
सिर्फ रामेश्वर भैया की चारपाई को ही क्यों आप पसंद कर रहे हैं? और भी विपक्ष में उम्मीदवार हैं, रामनाथ कांग्रेस से हैं, रामनिवास शर्मा बसपा से हैं, उनकी तरफ रुख क्यों नहीं कर रहे हैं?
उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि रामेश्वर भैया या उनके परिवार के, जैसे उनके पिताजी आदरणीय चौधरी बाबूलाल जी या और भी उनके परिवार के जो भी परिवारीजन हैं, वो जनता के सुख दुख में हर वक्त शामिल रहते हैं। किसी के न कोई जात का, न पात का, न किसी धर्म का, किसी का यहाँ पर भेद न करके वो हर जगह हर समय, चाहे विपत्ति का समय हो चाहे कोई सुख का माहौल हो, हर जगह जा आ रहे हैं। वो आज से 35 साल से ये कार्य कर रहे हैं, इसलिए जनता को उनका भरपूर समर्थन मिल रहा है।
कुछ युवा साथी भी हमारे साथ मौजूद हैं। भैया, क्या लग रहा है इस बार fatehpur sikri में किसका पलड़ा भारी दिख रहा है आपको?
भैया इस बार fatehpur sikri में तो खाटी बिछेगी रामेश्वर चौधरी जी की, क्योंकि साफ सीधी बात है, जो बार बार वो जो राजकुमार चार कह रहे हैं कि अब ना आया तो अब क्या आ जाऊंगा, लड्डू धोई बांट रहे हैं कि बार बार आ जाएंगे वो। इस बार तो खाट बिछेगी दिल्ली में,
लग रहा है?
लग नहीं रहा ये पक्का है।
अच्छा
हाँ, इस बार लोकसभा में खाट बिछेगी।
अच्छा, ये
बाबूलाल, चौधरी बाबूलाल।
कहाँ से आए हो आप?
हम लोकरा गांव से आए हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राकेश शर्मा है, हम ब्राह्मण हैं जी।
ब्राह्मण है। तो ब्राह्मण समाज से भी एक उम्मीदवार है रामनिवास शर्मा, जो बसपा से हैं। वो लगातार ये कह रहे हैं कि इस बार ब्राह्मण समाज का पूरा समर्थन हमारे साथ है। इस बारे में क्या कहना है?
देखो भैया, पहली बात तो यह है कि जरूरी ये नहीं है कि आप ब्राह्मण समाज हैं तो हम आपको नेता दें। फिर वही वाली बात है कि एक कहावत है कि जीजा चुनते हैं समाज देख के, हम नेता चुन रहे हैं, हम नेता काम देख के चुनेंगे, समाज देख के नहीं चुनेंगे।
जी बिल्कुल
और आप कह रहे हैं ब्राह्मण समाज का समर्थन नहीं है, तो आप कुछ देर रुकिए, कुछ देर बाद पूरी ब्राह्मण समाज fatehpur sikri लोकसभा की रामेश्वर भैया को समर्थन देने आई है, कुछ देर बाद देखिएगा आप।
जी, क्या लग रहा है इस बार कैसा माहौल दिख रहा है fatehpur sikri में?
माहौल इतना दिख रहा है कि आपको दिख रहा है जन सैलाब कितना है। जन सैलाब इतना है कि इन पर टेंट की व्यवस्था नहीं हो पा रही है बाबूलाल जी पे। उन्होंने वो इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतनी जनता आ जाएगी, इतनी जनता है कभी इससे भी ज़्यादा जनता आपकी रोड पर खड़ी है, गाड़ियों में बैठी है, कम से कम उम्मीद से ज़्यादा चौगुनी जनता आई है। आगरा में किसी देखो योगी जी आए थे जब भी इतनी जनता नहीं आई थी, मोदी जी की रैली में इतनी भीड़ नहीं आई थी, इतनी भीड़ आएगी अभी देखो जब बाबूलाल जी जब यहाँ खड़े होंगे, जब इतनी भीड़ हो जाएगी इसका जवाब नहीं आपका।
तो उम्मीद है कि ये जो जनसभा में भीड़ आई है ये वोट में तब्दील होगी।
वोट में तब्दील नहीं, ये भीड़ जो आई है ये कम से कम 40 और 10 20 वोट लेके हर एक आदमी अपना 20 वोट लेकर के खड़ा होगा इसके साथ में।
तो इस बार जैसे कि आपका मानना है कि जो भीड़ है वोट में भी तब्दील होगी और आपको विश्वास भी है कि इस बार जो आपके उम्मीदवार हैं रामेश्वर चौधरी यहाँ से भारी बहुमत से जीत रहे हैं, तो टक्कर किन से इनकी?
टक्कर हमें तो कोई टक्कर में लग नहीं रहा है भैया इस टाइम। कुछ टाइम पहले टक्कर में एक आध लग रहा था, वो ठाकुर साहब लग रहे थे, अब नहीं कोई टक्कर में लग रहा है।
अब दूर दूर तक कोई नहीं है।
और टक्कर दूर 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 तक कोई टक्कर में नहीं है। तो खाद 4 पाई बिछ गई और 4 पाई हुक्का पिएंगे सब।
क्या लग रहा है भैया इस बार fatehpur sikri का क्या माहौल है और आज आप निर्दलीय प्रत्याशी रामेश्वर चौधरी की जनसभा में आए हैं, क्या माहौल देखने के लिए आए या वोट भी करेंगे?
भैया मैं श्याम फौजदार ग्रामीण विधानसभा से चल के आया हूँ। यहाँ आपको जितने लोग दिख रहे हैं ये कट्टर रामेश्वर भैया के हैं और रामेश्वर भैया के नहीं है, ये विचारधारा की लड़ाई है। एक तरफ सभी झूठे, बेईमान और भयंकर अहंकार में डूबे हुए व्यक्ति चुनाव लड़ रहे हैं और रामेश्वर भैया से सब नीचे हैं, जो अहंकार में हैं वो तो तीसरे चौथे नंबर पे हैं। सिकरवार जरूर दूसरे नंबर पे, वो भी पीछे, बहुत पीछे। रामेश्वर भैया ठकुरात बॉस कह रहे हैं, ठकुरात में कुछ नहीं है। ठकुरात से 40% वोट रामेश्वर भैया ला रहा है, लिख लो इस बात को।
यानी पूर्ण आश्वासन है आपको। अच्छा, रामेश्वर भैया को आप क्यों पसंद कर रहे हैं, ऐसा क्या है रामेश्वर भैया में?
रामेश्वर भैया जनता से जुड़े हुए नेता हैं। रात को 2 बजे फोन करो, भैया उठावेगो, माँ डायरी ना है, पेन ना है कि वो यादव सुनेगो के बातें कह जाओ, अनिल ते कह जाओ कि फलाने ते कह जाओ, माँ कोई काम ना है। बाबूलाल जी पे करेंगे, बाबूलाल जी उठाएंगे, पीए नहीं उठावे हो। रामेश्वर भैया पे करेंगे, रामेश्वर भैया उठावे हो। राकेश भैया पे करेंगे, राकेश भैया उठावे हो। शिवानी भाभी पे करेंगे, शिवानी भाभी उठावे। माँ ये पीए ना को अब काम ना है, जेब ना बननी बनने पे जनता के सेवक हैं, कोई काम नहीं है।
यानी बीच की कड़ी का कोई काम नहीं है, जनता का सीधा संबंध नेता से होता है और काम भी होता है।
जी जी
इसी कार्यशैली की वजह से आप वोट करेंगे और ज्यादा से ज्यादा दिलवाएंगे।
भैया वोट नहीं करेंगे, एक एक आदमी 50-50 100-100 वोट डलवावे हो जे।
बोले चौधरी रामेश्वर चौधरी बाबूलाल चौधरी बाबूलाल चौधरी रामेश्वर।
जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।
कहाँ से आए भैया आप?
मेरा नाम मई बुजुर्ग है,
क्या लग रहा है इस बार माहौल, युवा है आप, कितनी उम्र है आपकी?
मेरी उम्र अभी 25 साल है।
2019 में भी आपने वोट किया होगा, किसको किया था?
2019 में वोट किया था। 2019 में हमारा वोट बीजेपी के लिए नहीं रहा था।
हाँ,
2019 में हमने वोट सपा और बसपा जो गठबंधन प्रत्याशी थे उनके लिए किया था।
और इस बार किसे करेंगे?
इस बार रामेश्वर भैया को वोट करेंगे।
तो क्या मुद्दे हैं रामेश्वर भैया को वोट करने के?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो मुद्दा एक ही है कि हमें अपना ऐसा जनप्रतिनिधि चुनना है जो हर समय हमारे बीच में हो, जिससे हम अपनी बात कह सकें, वो हमारी बात को आसानी से सुन सके, हमें किसी मीडिएटर की ज़रूरत ना पड़े। तो हमारा सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि हमें ऐसा जनप्रतिनिधि चुनना है जो हमारे बीच में हर सुख दुख में हमारा साथी हो। मुझे ध्यान है, एक बार शायद मैं रात को तकरीबन 12:30 बजे करीब एक शादी कार्ड देने गया था बाबूलाल जी के लिए, तो वो स्वयं गेट खोल के उन्होंने शादी का कार्ड लिया था और चाय बनवाई थी, चाय भी की थी। तो आप ये सोचिए कि जो व्यक्ति 12:30 बजे शादी का कार्ड ले सकता है तो वो जनता के सुख दुख में कितना सम्मिलित होगा।
कार्यशैली से प्रभावित होकर वोट कर रहे हैं।
कार्यशैली से प्रभावित है, उनका व्यवहार भी बहुत अच्छा है और उनको इतना जन समर्थन मिल रहा है कि आप देखिएगा इस बार का रिजल्ट आप खुद देखेंगे।
क्या लग रहा है भैया इस बार fatehpur sikri में किसका रुख है?
fatehpur sikri में भाई साहब हमारे यहाँ तो fatehpur sikri में जहाँ जहाँ गए हैं वहाँ श्री बाबूलाल जी का और रामेश्वर भैया का सबसे ज़्यादा जोरदारी पाई है भाई।
तो जो तीन राजनीतिक पार्टियों के प्रत्याशी मैदान में है, कहीं उनका रुख नहीं दिख रहा है आपको?
पार्टी का तो मामला ही नहीं है, यहाँ पार्टी का तो मतलब ही नहीं रहा, क्योंकि भाई हम बीजेपी के आदमी हैं खुद, हम बीजेपी को वोट दिया था पहले भी और हम सदा से, और फिर हमारा हम मानते हैं बाबूलाल को अपना प्रत्याशी। ये चाहे कांग्रेस से खड़ा हो जा, चाहे सपा से खड़ा हो जा, चाहे बसपा से खड़ा हो जा, ये हो जा किसी से भी, हम वोट इसी को देंगे।
तो ऐसा क्या है इनमें कि इन्हीं को वोट देंगे आप?
भैया आधी रात काम आ जाएं और जब जरूरत पड़े, जब जरूरत तुरंत फोन उठा लें हमें। और भैया हमारे यहाँ खेते जोते हुए जीव ना जामे, हम ना इनके जामे, इतना ही बस, और कुछ नहीं।
यानी कि सुन लेते हैं इसी से आपको सर।
आधी रात काम आमे था, बहुत फुल जोरदारी थे और सब घर के परिवार, पूरा परिवार ही बढ़िया है, एक एक बढ़िया।
क्या लग रहा है भैया इस बार?
भैया मेरा नाम हिमांशु चौधरी है। मैंने पहले बीजेपी को वोट दिया था, जहाँ राजकुमार को अच्छी तरीका वोटों से जितवाया था अपने गांव में, और उन्होंने वादा किया था हमारे गांव के लिए अंडरपास कर बनवाएंगे। उनने कोई भी, जब से चुनाव जीते हैं हमने स्वागत को बुलाए थे, स्वागत में नहीं आए थे, ना उन्हें शक्ल दिखाई थी, और चांदी का मुकुट भी दिया था हमने, और 1,51,000 रुपये भी दिए थे। ना उन्हें कोई भी काम देगा, ना सुख दुख में आए, ना किसी में आए।
इस बार क्या माहौल है, किसको वोट कर रहे हैं?
रामेश्वर भैया को सपोर्ट करेंगे, वोट करेंगे, सब काम करेंगे। जितना उनको जिताया था उनसे दुगनी बात जितवाएंगे वोटों से।
क्या लग रहा है भैया इस बार fatehpur sikri में किसका रंग है?
रामेश्वर भैया का।
क्यों, ऐसा क्या है उनमें?
वो जनता की सुनते, जनता के बीच में रहते हैं, इसीलिए रामेश्वर भैया के संग है सब।
क्या लग रहा है बाबूजी इस बार?
बाबू जी अब गए, अब रामेश्वर जी हैं, चार पाई चल रही है चकाचक।
चकाचक।
हाँ, मोदी जी तो जो अतका वायदा राजकुमार का उन्हें क्षेत्र में आए न जाए, न दुख में न सुख में, ऐसे सांसद चुने तो का बात। ये तो मान लो कोई पड़ाऊ मत जाओ बहू फिर भी आमत है।
तो अब वो गलती अपनी स्वीकार कर रहे हैं और माफी मांग रहे हैं। अब वो ये कह रहे हैं लगातार संबोधन के माध्यम से कि भैया अब के कम आया तो अब के ज्यादा आ जाऊंगा।
तो भैया एक बात होता, माफी तो सभी मांगते जब एंड टाइम पे हम माफी मांगे रहे भैया रामेश्वर वोट दे दो।
अच्छा,
नहीं, एक बात है, गलती तो सब मानते हैं, जब मान लो आंखें खुलती कहाँ जब मांगते हैं, वैसे ना, वैसे तो हरे में चल रही है अभी।
तो माफ नहीं करोगे इस बार?
बिल्कुल माफ ना है।
अच्छा, रामेश्वर चौधरी को ही क्यों वोट कर रहे हैं? और भी हैं, जैसे चलो भाजपा को नहीं दे रहे हैं तो बसपा से रामनिवास शर्मा हैं, कांग्रेस से रामनाथ है, उनको वोट क्यों नहीं कर रहे हैं?
हाँ, नहीं, ऐसा है कि एक बात बता दो, इनमें ईमानदारी है, सारी चीज़ है। आधी रात इनके पास चले जाओ, अपने फोन उठाते हैं, सारी जनता को आधी रात सुनते हैं, परंतु और ऐसा कोई नेता नहीं दिख रहा है कि जो हमारे फोन को उठा ले। इनके न तो कोई पीए है न कोई है, कुछ भी नहीं है इनके यहाँ। ये तो डायरेक्ट बात करते हैं जनता से। तो फिर हमें ऐसे आदमी को चुनेंगे ना कि हमें किसी को दूसरे के पास थोड़ी जाना है सिफारिश लेके। और मान लो ठीक है, मान लो आप योगी मोदी कह रहे हैं, भाई हमें अपने सांसद या विधायक से ही काम पड़ता है कि मोदी योगी से नहीं पड़ता है। जब हमारे सांसद विधायक हमारी नहीं सुनेंगे तो हमें योगी मोगी को क्या जाने।
जी बिल्कुल सही बात है। क्या लग रहा है भैया इस बार? आप जनसभा में आए हैं, अरे अरे आपसे बात कर रहे हैं।
भैया
है?
खुले के खाटा वोट देंगे, 150 आदमी है घर में, 150 खाटा के गाय वोट देंगे रामेश्वर भैया के गाय।
अच्छा, 2019 में किसे किया था वोट?
बीजेपी को करो, राजकुमार को।
तो 5 साल बाद यार मन आपने बदल लिया, ये ऐसा क्यों?
मन बदल लो, जब गलत काम करेगा तो क्या करें,
काम करते बदलेंगे नहीं।
क्या क्या गलत क्या किया है?
गलत काम करेंगे
चित्र में आई ना डोलवे।
अच्छा
बताओ ना सुख में ना दुख में ना विकास करावे।
हाँ, तो ये रामेश्वर भैया आते हैं?
बताओ क्यों ना आते?
हाँ।
सरस्वती में आते हैं बताओ।
अच्छा,
सुख में दुख में सुख में आते हैं ने विकास कराया दूंगा हर काम में।
क्या विकास कराया आप? कहाँ कौन सा काम है आपका?
नगला बोरा।
हाँ, क्या विकास कराया उन्होंने?
आरसी कराई है, बिजली कराई मेरे गाँव में, स्कूल कराया इनने मेरे गाँव में।
यानी विकास भी कराते हैं और सुख दुख में भी आते हैं। इस वजह से इस बार वोट करने की आपने मन अपना बनाया है, तो जीत जाएंगे लग रहा है?
बनाया सर, जीत गए सर, जीत गए हम।
अच्छा, क्या लग रहा है भैया इस बार?
पक्की है।
जीतेंगे भैया, पूरी तरह से पक्की है।
हैं?
ईमानदारी से जीत गए और
5 लाख जीत गए, 5 लाख अंदर।
ईमानदार आदमी जीते, बेईमानी
बेईमानी से ना जीते रहे।
अच्छा, बेईमानी कैसे होगी?
आदमी पे 1.5 बीघे खेत तो आज 1,500 करोड़ की प्रॉपर्टी है, बेईमानी
बेईमानी 25 किलोमीटर पे एक रिमोट वाला खड़ा होगा बीजेपी का, वहां से रिमोट दबाएगा, जो मान लो रामेश्वर को वोट जा रहा होगा वो वोट बीजेपी में कन्वर्ट करेंगे।
हाँ हाँ, ऐसा हो जाता है?
हो जाता है। जब पेट्रोल हम 10 किलो 5 किलोमीटर तक कम पेट्रोल डाल देते हैं, इसमें क्या है? ये अमित शाह के भैया की बनी हुई मशीन है ये सारी।
कौन सी ईवीएम?
हाँ, ईवीएम।
अच्छा
सारे कह रहे हैं, सारी कह रहे हैं ईवीएम ने बैलेट पेपर से वोट करा लो, बीजेपी जिंदगी में कभी भी आ जाए।
अच्छा, तो गड़बड़ी होने के चांस लग रहे हैं।
हाँ, बिल्कुल गड़बड़ी के। प्रधानमंत्री तो कह गया, योगी कहेगा किसी हालत में मुझे ये सीट चाहिए डीएम मान ले जिताने के लिए। हाँ,
यही सीट चाहिए,
जय सीट जाते आगरा की।
यही चाहिए नहीं है।
हाँ, सारी चीजें बेईमानी से जीतेगी बीजेपी।
डॉक्टर रामेश्वर भैया, डॉक्टर रामेश्वर भैया, डॉक्टर रामेश्वर भैया, चौधरी बाबूलाल।
क्या लग रहा है, क्या लग रहा है भैया इस बार? युवा सोच है और आप युवाओं की भागीदारी इस बार ज्यादा रहने वाली है। fatehpur sikri में किसे जिता रहे हैं?
भैया हमारा समर्थन पूरा डॉक्टर रामेश्वर चौधरी को है। पहले हमने 56,000 वोटों से राजकुमार चार को जिताया था, उन्होंने जीत कर एक भी बार शकल नहीं दिखाई हमको। उन्होंने बोला था मैं आऊँगा, बार बार आऊँगा, वोट मांगने गए थे घर घर। वो 5 साल में जीत गए, एक भी बार नहीं आए। डॉक्टर रामेश्वर भैया हमारे, चौधरी बाबूलाल जी विधायक, पूर्व मंत्री, पूर्व सांसद, ये हमारे बीच रहते हैं। पहले भी इनको टिकट नहीं दी थी और राजकुमार चार को टिकट दे दी थी उन्होंने। हम उन पर भी खिलाफ हुए थे, पर कोई बात नहीं, बीजेपी की टिकट गई थी तो उनको वोट पड़ने थे। उन्होंने 5 साल में कुछ कार्य नहीं किया है हमारे खिलाफ, ना कुछ कराया, ना आए, ना रोड पर भी नहीं दिखे। अब वोट मांगने के लिए उनका भाई प्रमोद चार आया था हमारे बीच, हमने और अपने घर से उनको भगाया था। मैं गाँव लोकरेरा से हूँ, हमने उनको अपने घर से भगाया था कि भैया 5 साल में नहीं आए तो अब क्यों आ रहे हो यहाँ। उन्होंने बोला कोई बात नहीं भैया, हम दोबारा आएंगे। मैं दोबारा आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, क्यों हम आपके जीत रामेश्वर भैया की कराएंगे। डॉक्टर रामेश्वर भैया जिंदाबाद।
देखिए, युवाओं की भी इस बार यही सोच है कि जो निर्दलीय प्रत्याशी हैं रामेश्वर चौधरी, उनके पक्ष में यहाँ पर वोट करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपना मन बना रहे हैं। और आज उनकी जनसभा में आप देख सकते हैं, मैं कहना चाहूँगा सहयोगी से एक बार दिखाएं कि काफ़ी बड़ा उनकी जनसभा में जनसैलाब उमड़ा हुआ है। हजारों की संख्या में ये जनसैलाब जो वर्तमान विधायक हैं विधानसभा fatehpur sikri से चौधरी बाबूलाल, उनको यहाँ पर सुनने के लिए, और 2 दिन बाद यहाँ पर 7 मई को मतदान भी होना है, तो इस बार आखिरी संदेश क्या है, क्योंकि आज 5 बजे प्रचार प्रसार भी थम जाएगा, तो इस बार वो सुनने के लिए लगातार आए हैं कि 2 दिन पहले क्या वो जनता से अपील कर रहे हैं और क्या संदेश दे रहे हैं। और भी काफ़ी लोग हैं, उनसे भी बात करेंगे। पल पल की खबरें आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए India News24।
अगर आपको ये खबर अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर शेयर जरूर करें और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर से दबाएं।